तो चलिए आज आ गए हैं किचन में और बनने वाला है आज करी वरी बनाएँगे, पापा के लिए करी चावल बनेगा। और यहाँ पे बेसन अभी तक जितने बार खरीदे ना भाई, इंडिया का बेसन ना मतलब फॉर्चून का बेसन पापा लेके आए थे, जबकि पापा को बोले नहीं थे। और इतना अच्छा फॉर्चून का बेसन लगा ना कि हम बता नहीं सकते। और यहाँ पे हम इतने दिनों से बेसन यूज़ करते हैं, लेकिन इतना अच्छा बेसन मेरे को नहीं लगा। और पापा को हम बोले नहीं कि बेसन लेके आना, क्योंकि यहाँ पे बेसन मिल जाता है, लेकिन वो फॉर्चून का बेसन हम पहली बार ट्राई किए अपने हाथों से। इंडिया में जाते होंगे तो मम्मी खिलाती होगी, पता नहीं, लेकिन यहाँ पे हम पहली बार फॉर्चून बेसन मम्मी लाई और यूज की, इतना अच्छा लगा ना भाई। हम जो इसका करी पकौड़ा जो बनाए बेसन का, वो लगा ही नहीं कि बनाए, एकदम रुई जैसा सॉफ्ट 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 और मतलब एक नंबर हम बोलेंगे इसको। और पापा कितना दो के जी लाए, हम पापा बोले थोड़ा और ले आते, पापा बोलते एक तो तुम बोली नहीं लाने के लिए, और लेके आए तो बोलती और लेके आना। और मेरे को ना करी चावल बहुत पसंद है, इनको भी पसंद है, तो सोचे क्यों ना पापा के लिए स्पेशल करी चावल बनाए। और यहाँ पे ये देखिए करी ये पकौड़ी बना के इसका रख लिए हैं और पानी में एकदम रुई जैसा सॉफ्ट सॉफ्ट, यहाँ पे लहसुन वगैरह डाल के, हींग डाल के, प्याज डाल के, मिर्ची डाल के, उसके बाद फोरन वगैरह डाल के इसको भून रहे हैं। भूनने के बाद हम दही फेंट के रखें, दही और बेसन का पानी ना मिक्स करके रखें। और ये देखो, और इसको ना बॉईल करना है। बॉईल करने के बाद हमारा जो वो बड़ी है वो एकदम तैयार है, क्योंकि उस वो ना फ्राई कर चुके हैं, उसको पानी में डाल दिए, उसको लास्ट में थोड़ा डालेंगे, थोड़ा बॉईल होने देते हैं। और ये एकदम देख रहे हैं एकदम सॉफ्ट सॉफ्ट, इतना सॉफ्ट मेरा कभी नहीं बनता था। झाजी भी आश्चर्य में थे कि तुम ही बनाई हो कि मम्मी बनाई। हम बोले हम बनाए हैं, बेसन अलग था। यहाँ का बेसन ना थोड़ा अंदर हार्ड, मतलब अजीब जैसा रुखड़ा रुखड़ा हार्ड हार्ड होता है। और ये, ये फॉर्चून वाला एकदम सॉफ्ट है, उसमें कलर भी था, येलो कलर जैसा लग रहा था। तो चलिए इसको बॉइल्ड होने देते हैं। और उसके बाद अब पापा को भी ना पहले लगा कि अ, मतलब आज तक हम पापा को कभी अपने हाथ से ये करी वगैरह बना के खिलाए नहीं, कभी ऐसा मौका नहीं मिला। यहाँ पे बनाए तो पापा भी आश्चर्य हो गए कि बहुत अच्छा टेस्ट बना है, एकदम रुई जैसा सॉफ्ट सॉफ्ट बना है। एक बार और बनाएँगे, मेरे को बहुत अच्छा लगा भाई। बेसन हम ना थोड़ा जुगा जुगा के खर्चा कर रहे हैं कि बेसन मेरा जल्दी ख़त्म ना हो जाए। तो चलिए ये हो चुका है, ये देख रहे हैं। अब इसको ठंडा होने देते हैं। और आज बस हमारे घर में ये करी और चावल सबको मिलेगा, समझे। और यहाँ पे ये मेरा रहा, मेरा लंच इतना ही होता है, क्योंकि हम इस इससे ज़्यादा खा लेंगे ना तो फिर घर का काम मेरे से होगा नहीं। तो कैसा लगा आज का वीडियो कमेंट करके बताइए, कौन-कौन बनाते हैं करी चावल ये भी।